सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है किशोर और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे number system के ऊपर में। तो आज ये मेरा भाई शुरू करते हैं। देखिए number system को बहुत बड़ा रॉकेट साइंस चीज नहीं है, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, चाहे आप जीडी का पेपर दें या सीएचएसएल, दोनों को कवर करके चलेंगे, ठीक है। हर एग्जाम के क्वेश्चन इस पे इंक्लूड करेंगे, तो बिल्कुल बेसिक से चलेंगे। तो आज ये शुरू करते हैं। number system का ये पहला क्लास है, तो आप देखेंगे बिल्कुल आसानी से, ठीक है। देखिए number system के अंदर में हमें ये चार पांच चीजें पढ़ना होता है। एक नंबर पहला है Unite Digit, जो कि बिल्कुल आसान है, पेपर में सवाल बनते हैं बहुत कम कम, अलग अलग टाइप से बनते हैं, ठीक है। Unite Digit एक बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। फिर हम बात करेंगे उसके बाद फैक्टर यानी कि गुणनखंड के ऊपर बात करेंगे। फिर डिविजिबिलिटी यानी कि विभाज्यता का नियम क्या है, आपने कई बार देखा होगा जो बोलते हैं कि ये ग्यारह से कटेगा कि नहीं कटेगा, सात से कटेगा कि नहीं, वो इसी के अंदर पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद रिमाइंडर यानी कि शेषफल, शेषफल एक छोटा टॉपिक है, शेषफल मतलब काफी इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ेंगे। उसके बाद नंबर ऑफ जीरोस, ठीक है। तो एकदम बेसिक से लेकर चलेंगे, आपको दिखेगा पता चलेगा कि मजा आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। तो आज ये आज की इस क्लास में हम यहां से शुरू करेंगे Unite Digit से, ठीक है। तो आज ये देखिए भाई, Unite Digit में जाने से पहले, Unite Digit में जाने से पहले एक सेकंड इसको मैं थोड़ा सा इधर कर लेता हूं यार, बड़ा दिक्कत हो रहा है, ठीक है। Unite Digit से जाने से पहले हमें कुछ ऐसी संख्या होता है जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए। ऐसे Unite Digit है क्या, तो सबसे पहले थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि Unite Digit कुछ इस प्रकार की चीजें हैं कि मान लेते हैं कि ऐसा है कि चार पांच छह सात आठ लिख देगा, ठीक है, और आपको बोलता है कि इसमें से Unite Digit कौन है, मतलब इकाई अंक। Unite Digit का हिंदी होता है इकाई अंक, ठीक है। तो जैसे हम लोग किसी भी संख्या को काउंट किसे करते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार ऐसे करते हैं। तो इकाई अंक कौन सा है, तो इसका आंसर आठ होगा, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा बात है, बस पेपर में इतने आसानी से सवाल पूछता नहीं है। तो इसके अंदर कई टाइप से सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसके अंदर कई टाइप से सवाल पूछे जाते हैं, वो मैं आपके लेकर लेके आया हूं यहां पर। Unite Digit के अंदर इतने टाइप से पूछते हैं कि पहले तो जोड़ से पूछे जाएगा, सिंपल जोड़, उसके बाद घटाव या गुना पूछ सकता है, या वर्ग स्क्वायर के रूप में पूछ सकता है, या जोड़ घटा गुना, ये तीनों में पूछेगा। कैसे, स्क्वायर करके जोड़ दे देगा कि एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, इसके ऊपर में पांच छह सात आठ दस बारह कुछ भी लिख देगा, और इस टाइप से पूछा जाता है। तो इसके ऊपर में बात करेंगे, तो क्लास में बने रहिए। मेरा कोशिश है कि आपको एकदम ये जो कहते हैं कि उनतीस घंटे में ये करा दिया, भाई आराम से करा देंगे, ठीक है। आज ये सबसे पहले यहां से हम शुरू करते हैं, ठीक है, ताकि आप थोड़े सा अगर आपको याद है। देखिए सबसे पहला चीज क्या है कि सम संख्या क्या है मेरा भाई, सम संख्या किसे कहते हैं? तो सम संख्या आपको पता होना चाहिए कि सम संख्या वैसा संख्या जो दो से पूरा पूरा भाग लग जाता है, यानी कि दो से पूरा पूरा कट जाएगा, कोई शेषफल नहीं बचता है, उसे हम सम संख्या कहते हैं, ठीक है। जैसे मेरा भाई अगर आप समझने की कोशिश करें कि दो, दो क्या सम संख्या है, बिल्कुल है, क्योंकि दो से जब हम दो को डिवाइड करेंगे, दो एकम दो पूरा कट के खत्म हो गया ना, पूरा कट गया, तो दो मेरा एक सम संख्या है। जैसे चार, दो के बाद चार, चार क्या है, सम संख्या है, बिल्कुल, क्योंकि दो से चार पूरा कट जाएगा। पांच सौ दस कोई बोल देगा कि भाई बताओ यार ये सम है कि विषम है, तो अंतिम में देखिए अगर इसको चाहे तो आप काट भी सकते हैं, दो दुगने चार, इस प्रकार से एक आएगा जीरो, ग्यारह हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा, फिर यहाँ पर एक बचेगा, फिर जीरो, दो पंचे दस, तो पूरा कट गया ना मेरे भाई, पूरा कट के खत्म हो गया। तो ये भी मेरा पांच सौ दस भी एक सम संख्या है।
तो कभी भी सम संख्या चेक करना हो तो कैसे करेंगे, उसको दो से पूरा डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। डिवाइड करने के बाद आपको पता चल जाएगा। यानी कि कुछ केसेस भी है जिसको आप पकड़ के देख सकते हैं, जिसका अंतिम में दो रह गया या तो चार रह गया या तो छह रह गया या आठ रह गया या जीरो रह गया, ये जिसका जिस किसी भी अंक के अंत में ये सभी संख्याएं आपको दिखेगा तो वो सम संख्या में काउंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप ऐसे भी दिमाग लगा सकते हैं मेरा भाई, जैसे यहाँ पर चार आठ सात है तो इसका अंतिम में क्या है, विषम संख्या। अब पहले यार ये थोड़ा समझ लीजिए इसको, ठीक है, फिर हम यहाँ पर चलेंगे तो आपको देखकर ही पता चल जाएगा कि भाई ये सम है कि विषम है, ठीक है, वो चीज बता रहे हैं आपको। अब विषम संख्या क्या है, विषम संख्या जस्ट इसका कॉपी मारिए इस प्रकार से कि भाई वैसा संख्या जो दो से पूरा पूरा भाग नहीं लगेगा, ठीक है, नहीं लगने का मतलब है जो कोई दो से पूरा पूरा नहीं कटेगा तो उसे हम विषम संख्या कह देंगे। जैसे मेरा भाई अगर सात मान लीजिए यहाँ पर सात है तो सबसे पहला विषम संख्या जो होता है वो तीन ही मानते हैं, तीन पांच सात, ये सभी संख्या विषम है, क्योंकि ये दो से अगर तीन को काटने जाएंगे तो दो एकम दो, यहां पर बच गया एक, पूरा कटा नहीं बचा, शेषफल बच गया ना, तो शेषफल बच गया, जो पूरा पूरा नहीं कटता उसे विषम संख्या कहते हैं, ठीक है मेरे भाई। उम्मीद है कि ये दो चीज आप समझ गए। अब अगर मान लेते हैं कि कुछ भी एक संख्या, जैसे हमने अभी क्या लिखा था, यही लिखा था छह पांच सात, कुछ भी लिखे यार, अगर आपको देख के पता करना है कि ये सम है कि विषम है, तो अंतिम का नंबर देखिए क्या है, सात, सात किसमें आता है, विषम संख्या, तो ये पूरा संख्या विषम हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। अगर इसके अंत में छह पांच अगर चार रहता तो ये सम होता, क्योंकि दो से ये अंतिम वाला नंबर कट जाएगा ना, तो ये सामने वाला नंबर भी दो से पूरा कट जाएगा, दो तिया छह, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, कट जाएगा मेरा भाई, ठीक है। तो इस प्रकार से आप चीजों को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे एक दो संख्या और है जिसे समझने की कोशिश कीजिए। एक है परिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या किसे कहते हैं? परिमेय संख्या उस संख्या को कहते हैं जिसे पी बटे क्यू के रूप में हम लिख सकते हैं। जैसे कुछ प्रकार से तीन बटे सात हमने लिख दिया, ठीक है, तीन बटे सात, ये ऐसे भी कि दस बटे पांच, पांच दूने दस कट जाएगा, ठीक है, जिसे p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन q जीरो के मान की इक्वल नहीं होना चाहिए, नीचे कभी जीरो नहीं होना चाहिए, उसे हम परिमेय संख्या कहते हैं, ठीक है। सवाल आएगा और भी डिटेल में बात करेंगे। तो p बटे क्यू में जिस भी संख्या को हम लिख सकते हैं वो मेरा क्या होता है, परिमेय संख्या होता है मेरे भाई, ठीक है, परिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं? तो बस इसका उल्टा होता है, जिसे हम p बटे q के रूप में नहीं लिख सकते, यानी कि जिसका कोई सटीक मान नहीं निकलेगा, ठीक है। और इसके अंदर एक एग्जाम्पल सेट होता है मेरा भाई पाई, पाई का मान होता है बाईस बटे सात। अब बाईस बटे सात को जब हम काटेंगे ना तो three point one four, three point one four करके डॉट डॉट, इसका कोई अंत नहीं है मेरा भाई, रिपीट मार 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 करके चलता जाएगा। तो ऐसा संख्या जिसका कोई अंत ही नहीं है, जिसका पूरा एग्जैक्ट वैल्यू हम पता नहीं कर सकते हैं, जिसका सटीक मान पता नहीं कर सकते हैं, उसे क्या कह देते हैं, अपरिमेय संख्या। परिमेय संख्या वैसा संख्या जिसे पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। अगर हम यहाँ पर लिख रहे हैं कि मेरा भाई पांच बटे दो लिख रहे हैं, तो इसका हम सटीक मान निकाल सकते हैं, कहीं ना कहीं जाकर यह कट जाएगा। दो से अगर पांच को भाग करेंगे तो दो दूने चार हो जाएगा, अंतिम में एक बचेगा, फिर पॉइंट लगा दिए जीरो, दो पंचे दस, ये कट गया, ठीक है। तो इस, इस तरीके की संख्या को पी बटे क्यू की यानी कि परिमेय संख्या कहते हैं। इसके अंदर एक दो संख्या और आता है, जैसे यहां पर हमने जातीय मान लिख रखा है, ये बहुत छोटी बात है। एक होता है अभाज्य संख्या मेरे भैया, अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? वैसा संख्या जो एक से और खुद से कटता हो उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। ये कटने का क्या काम है, मतलब समझने की कोशिश कीजिए, ये जो काटने हम बोले, जिसे अभाज्य संख्या, आप अपने मन में ये सोच लीजिए मेरे भाई कि अगर एक सात एक संख्या है तो ये क्या अभाज्य संख्या है? सात एक ऐसा संख्या है जो कि केवल एक के पहाड़े से काट पाएगा और सात के पहाड़े से काट पाएगा। और इस तरीके के सभी संख्या को, इस तरीके के सभी संख्या को अभाज्य संख्या कहते हैं जो एक से और खुद से कटता है। अगर आप बोलेंगे मेरा भाई कि यह नौ अभाज्य संख्या है, नौ अभाज्य संख्या है, तो नौ देखिए मेरा भाई, एक तो एक से भी कट जाएगा, एक तीन से भी कट जाएगा और नौ से तो कट ही जाएगा। तो दो से ज्यादा फैक्टर हो गए नहीं है, दो से ज्यादा, तो ये अभाज्य संख्या नहीं है। ठीक है, समझने की कोशिश कीजिए। अगर मैं कहूं कि पांच अभाज्य संख्या है मेरा भाई, तो आप बोलेंगे पांच हो सकता है, क्योंकि पांच एक से कटेगा और सिर्फ पांच से कटेगा, और दुनिया की कोई संख्या नहीं जो पांच को काट दे। ठीक है मेरे भाई, अगर आगे आप जाएंगे, जैसे मैंने आपको कहा कि आठ, आठ अभाज्य संख्या होगा, तब बोलेंगे आठ नहीं हो सकता, क्योंकि आठ एक से भी कट जाएगा, दो से भी कट जाएगा, चार से भी कट जाएगा, और आठ तो खुद है ही है, इससे जो कटेगा ही। ठीक है, जिस प्रकार से दो, दो एक अभाज्य संख्या है, क्योंकि ये एक से कटेगा और केवल दो से कटेगा, बाकी और दुनिया की कोई संख्या नहीं जो इसको काट दे। ठीक है मेरे भाई, अब बड़े से बड़े नंबर भी इस तरीके, तेरह जैसे, तेरह, तेरह क्या है, तेरह एक अभाज्य संख्या है। कैसे? क्योंकि केवल उसको हम एक से काट सकते हैं और वो खुद से कटेगा, बाकी और किसी का दम नहीं कि उसको काट दे। तो इस प्रकार की संख्या, ऐसा संख्या जो एक से और केवल खुद से, खुद से मतलब कि तेरह, तेरह खुद ही तेरह से कटेगा, यही खुद से होता है। ठीक है मेरे भाई, तो उम्मीद करें ये चीजें समझ गए। अभाज्य संख्या की क्या खूबसूरती है ये आप समझ गए हैं। अब आगे एक जातीय मान होता है, यार बहुत बड़ी चीज नहीं है। जातीय मान अगर पूछ दे, मान लीजिए, समझ लीजिए, जातीय मान आ, किसी भी संख्या का जातीय मान वही संख्या होता है। ठीक है, इतना आप समझ लीजिए। जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल हमने सेट कर रखा है कि यह वो संख्या होता है जिसके बारे में पूछा गया हो वो वही संख्या होता है। ठीक है, जैसे दो तीन पांच सात छह, तो इसका पांच का जातीय मान क्या होगा, तो पांच का जातीय मान पांच ही होगा, कोई बड़ी बात नहीं है, पांच ही होगा। ठीक है, अगर इसमें पूछता कि सात का जातीय मान क्या होगा, तो सात ही आंसर हम मारेंगे और कुछ करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसका एक बड़ा भाई है जिसका मान है स्थानीय मान क्या होता है, तो स्थानीय मान कसम से मैंने पांचवी कक्षा में पढ़ा था और मुझे आज भी याद है। स्थानीय मान इस प्रकार से होता है कि दो तीन सात पांच छह चार इस प्रकार से लिख देता है। अब इसमें से आपको सवाल में दे देगा कि मेरा भाई पांच का स्थानीय मान बताओ क्या होगा, तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं, पांच है तो पांच रखिए, बगल में कितना संख्या है, जितना संख्या है उतना जीरो लगा दीजिए, पांच का स्थानीय मान पांच सौ हो गया। अगर पूछता कि तीन का स्थानीय मान बताओ क्या होगा, तो तीन लिखते हैं, उसके बाद कितने संख्या है, एक दो तीन चार, तो चार जीरो, एक दो तीन चार जीरो, ये हो गया तीन का स्थानीय मान। तो यहां पर बात खत्म होता है, स्थानीय मान का जो खूबसूरती है यहां पर खत्म हो जाएगा। ठीक है, स्थानीय मान तो उम्मीद करें समझ गए होंगे कि जिस संख्या के बारे में पूछा जाएगा उस संख्या को पकड़िए और उसके बाद जितना जीरो लगाना है बाद में जितना संख्या है उतना जीरो लगा दीजिए, आपका काम तमाम हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करें ये दो तीन बातें यहाँ पर आप समझ गए होंगे। अरे यार Unite Digit कोई कसम से रॉकेट साइंस नहीं है, विश्वास कीजिए मेरा, ये एकदम बेहतरीन चीज है यार, आपको बहुत मजा आएगा। ठीक है।
अब क्या है यार, एक प्राकृतिक संख्या होता है, एक पूर्ण संख्या होता है, ठीक है। प्राकृतिक संख्या वैसा संख्या को कहते हैं जो एक से लेकर शुरू होता है, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पांच से जो हम काउंट करते हैं, इसका नाम प्राकृतिक संख्या यानी कि नेचुरल नंबर दे देते हैं। और इसी का एक छोटा भाई जिसको हमने लिखना भूल गया है, वो पूर्ण संख्या होता है, जो कि एक से लेकर जीरो से लेकर शुरू होता है, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, इस सब संख्या को क्या कहते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं, जो जीरो से लेकर शुरू होता है। एक से लेकर जो शुरू होता है वो प्राकृतिक, जो जीरो से शुरू काउंट करते हैं उसे पूर्ण संख्या कहते हैं। एक होता है पूर्णांक मेरा भाई, पूर्णांक उन सभी संख्या को कहते हैं, minus one, minus two, minus three से लेकर एकदम पॉजिटिव तक चल जाएगा, उन सभी संख्या को क्या कहते हैं, पूर्णांक। तो minus one, minus two, minus three जो नंबर है, इन सभी को कहते हैं ऋणात्मक पूर्णांक, और ऋणात्मक यानी कि माइनस लगा है, और जो चार, पांच, छह इस प्रकार से आएगा इसको कहते हैं धनात्मक पूर्णांक, ठीक है। दो सभी चीजें हैं और कुछ बात नहीं। अब आगे भाई Unite Digit जो हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि आज की इस क्लास में हम Unite Digit का पर्दाफाश करेंगे, तो आज हम लोग इस क्लास में Unite Digit, Unite Digit का पर्दाफाश करने वाले हैं। तो आज ये भाई अब Unite Digit का कला को खेलते हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से, टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि अगर आप इस क्लास में आए हैं तो कसम से यार सिखा के जाऊंगा, ये प्रण लेके आता हूं मैं, ठीक है। तो देखिए भाई Unite Digit में आपको थोड़ा बहुत पहले मैंने समझाया था कि Unite Digit क्या है, कि अगर मान लेते कि छह सात आठ लिख देगा एग्जामिनर और बोलेगा मेरा भाई इनमें से Unite Digit क्या है, तो आप बोलेंगे कि इकाई अंक जो अंतिम में जो रहता है उसी को इकाई अंक कहते हैं, तो इसका आंसर आठ होगा। लेकिन एग्जामिनर इतना तो आसान देता नहीं है। अगर मान लेते कल के दिन आपको ये पूछ दिया जाए कि भैया बताओ यार इकचालीस गुना बारह कितना होगा, इकचालीस गुना बारह दे दे और आपको बोलेगा कि इसका Unite Digit बताओ कितना होगा, तो आप झट से ऐसे करेंगे कि इकचालीस को बारह से गुना कर लिया जाए, दो एक कम दो, दो चौके आठ, इसे तो हम कर रहे हैं अभी एक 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 चार, फिर यहाँ पर जो बात बनेगा नौ और चार, तो आप बोलेंगे दो, दो इसका Unite Digit, ठीक है, आप ऐसे भी बोल सकते हैं। लेकिन Unite Digit ऐसे निकालने की जरूरत नहीं है आपको। Unite Digit यानी कि इकाई अंक, इकाई अंक से मतलब है, तो बारह का इकाई अंक क्या है, बारह का इकाई अंक दो है, तो हम दो को पकड़ेंगे, और इकचालीस का इकाई अंक एक है, और दोनों के बीच में गुना है तो दोनों को बीच में रख के गुना, दो एक के दो हो गया, बात खत्म। इससे पहले दो ही आया था कि दो दूसरा कुछ आया था, भाई दो ही आया था, ठीक है, तो दो इसका इकाई अंक हो जाएगा, ठीक है। पर ये छोटा सा एक एग्जांपल दिया, इसमें किस प्रकार से पूछे जाएंगे समझने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले जो जोड़, जोड़ वाली चीजें है, जोड़ है, इसको थोड़ा सा मैं इधर कर लूं क्या, तो आपको आसानी से होगा, ठीक है। जोड़ सबसे पहले ये जोड़ में भी दे सकता है, जोड़ में किस प्रकार से देगा, ऐसे प्रकार से दे सकता है कि भाई चौसठ प्लस तेरह मान लेते कि ये है, तो इसको आपको पूरा जोड़ने की जरूरत नहीं है, तीन चार सात और ऐसे सात सतहत्तर तो होगा, पूरा जोड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इकाई अंक का मतलब ही क्या है कि इसका अंतिम वाला अंक देख लीजिए, इसका अंतिम वाला अंक देख लीजिए, इसका चार है, इसका तीन है, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा सात, तो इसका सात इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर घटाव है, तो घटाव में भी कोई बड़ी चीज नहीं है। अगर यहाँ पर तिरसठ माइनस बारह लिख दिया गया है तो सिर्फ इस तीन से इस दो को घटा दीजिए, तीन में से दो जाएगा तो एक बचेगा, तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये छोटा चीज इसलिए मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि कल के दिन में ये जो घटाव में एग्जांपल दे रहा हूं ऐसा नहीं देगा मेरा भाई, ये देगा तीन चार छह सात माइनस तीन दो पांच चार दो, कितना है, ठीक है, ये चार तक दे दिया जाए, चार तक दे दिया जाए तो पूरे को पूरे से घटाने की ज़रूरत नहीं है। इसका अंतिम नंबर कितना, सात है, इसका चार है, तो सात में से चार को घटा दीजिए तो तीन बचेगा, तो ये इकाई अंक तीन आ जाएगा। ठीक है, बस इतना ही करना है और आपको आंसर बताना है। ठीक है, उम्मीद करिए ये समझ गए घटाव कंसेप्ट। अब गुना में भी सेम चीजें होता है, ठीक है, गुना में भी सेम चीजें होता है। गुना में आपको यही प्रकार से पूछेगा कि अगर मान लेते कि तैंतालीस गुना छियासठ है तो यार बताओ इसका इकाई अंक क्या होगा, तो इसका इकाई अंक को पकड़िए, इसका इकाई अंक को पकड़िए, तीन छह कितना हो गया अट्ठारह। अब ये मत कह दीजिए कि ये अट्ठारह, क्योंकि इसमें दो संख्या है, इसका भी इकाई अंक कितना होगा, यहाँ पर इकाई जो दिख रहा है आठ, तो ये इसका करेक्ट उत्तर होगा। ठीक है मेरे भाई, इसमें आपको बड़ा बड़ा भी पूछा जाएगा, इसमें बड़ा बड़ा भी पूछता है, ऐसा नहीं कि देखिए अगर ऐसे पूछेगा बाईस गुना छियासठ गुना सत्रह गुना तेरह, अब कैसे करेंगे मेरे भाई, अब कैसे करेंगे, तो सबका इकाई अंक को ही लेना है मेरा भाई। ठीक है, सबका इकाई अंक को ही हम लेके चलेंगे। यहाँ पर दो और छह, छह दुगने बारह, बारह का कितना निकला दो, अब इसको भी कर सकते हैं सात या इक्कीस, इक्कीस का एक, तो दो और एक को गुना करेंगे तो दो मिलेगा, आंसर आ जाएगा, और कुछ करने का जरूरत नहीं है। ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, या दो सात दुगने चौदह को ले लेते हैं और फिर तीन चार बारह, बारह आता, बारह का फिर दो ले लेते हैं। ठीक है, तो ऐसे भी मिला जुला कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। ये बात कितने व्यक्ति को समझ में आ रहा है, फिर से रिपीट मारते हैं। उम्मीद है कि आप पहले कभी सीखे होंगे, नहीं सीखे तो देखिए सबसे पहले तो आप इसको और इसको गुना कर लीजिए, दो छह बारह हो गया, बारह का दो रख सकते हैं, दो को इस सात से गुना करेंगे तो चौदह हो जाएगा, चौदह का चार ले लीजिए, चार से ये गुना करेंगे तो चार तीन बारह, इनके दो आ जाएगा, दो आपका करेक्ट उत्तर है पर बन जाएगा। यहाँ तक किसी प्रकार की समस्या दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए, उम्मीद करें यहाँ तक समझ गए होंगे आप। अब स्क्वायर, स्क्वायर जो है ना, स्क्वायर का एक खेल होता है जिसको हमें समझना है। स्क्वायर का बहुत सारे चीजें मतलब नई नई बातें आपको पता चलेगा। उसके बाद स्क्वायर के अंदर जोड़ घटा गुना भाग सारी चीजें होता है कि दो के पावर में छह दे देगा। अब बताओ यार इसका इकाई अंक क्या होगा, बताइए ना हो रहा। ठीक है, अभी हम बताएँगे, आगे बताएँगे। दो के पावर में तीन सौ पंद्रह, बताइए इसका इकाई अंक क्या होगा। अब इतना कर पाएँगे यार नहीं, लेकिन इसका भी कुछ ना कुछ तो मसाला है हमारे पास कि हम देखकर भी बना सकते हैं। ठीक है, तो आगे इसी का बात करने वाले हैं रणनीति के अनुसार। अब कुछ सवाल है जो जोड़ वाले हमने आपको यहाँ पर कराया ना जोड़, तो मैंने उसका सवाल भी लेकर आया था। ठीक है, ये सवाल है जिसको आपको प्रैक्टिस मार देना। अगर आप जोड़ेंगे तो कैसे जोड़ेंगे, दो और चार को जोड़ते हैं तो दो चार आठ होगा, माफ कीजिए दो, दो और चार छह हो जाएगा, छह और दो हो जाएगा यहाँ पर, फिर इस दो को जोड़ेंगे तो आठ, इसका इकाई अंक आठ हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से ये गुना है, इस गुना को आप करने जाएँगे तो सबसे पहले दो और चार को गुना कर लीजिए, आठ हो गया, आठ को फिर एक से गुना करेंगे तो आठ गुना एक बराबर राइट आंसर आठ इसका बनेगा। Unite Digit का बात कर रहे हैं। ठीक है, सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल घटाव है हमारा भाई, तो इस दोनों का आंसर को आपको कमेंट बॉक्स में बताना। देखिए इसमें जो घटाव है चौसठ में से सोलह को घटाना है। ठीक है, तो यहाँ पर कितना है, चार है, यहाँ पर सोलह है, तो चार में से जब सोलह को घटाएँगे, चार में से छह को घटाएँगे तो ऐसा नहीं कि माइनस टू लिखना नहीं है, इसमें एक उधार लेगा तो चौदह हो जाएगा, चौदह में छह जाएगा तो आठ बचेगा। ठीक है मेरा भाई, कुछ उसी प्रकार से ये सवाल, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, अब स्क्वायर के ऊपर में बात करते हैं। जो स्क्वायर मैंने थोड़ा सा टाइम इसीलिए लिया क्योंकि स्क्वायर के अंदर काफी सारे आ, काम करना होगा, ठीक है, सीखना होगा, तो इसीलिए मैं स्क्वायर को थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ। ठीक है, आज ये स्क्वायर के ऊपर में बात करते हैं, स्क्वायर के ऊपर में बात करते हैं। स्क्वायर, स्क्वायर मेरा भाई देखिए, स्क्वायर में कुछ ऐसे नंबर है भाई, Unite Digit तो यही है ना कि जीरो, एक और दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये इतना दस संख्या जो है इसके अंदर से ही Unite Digit का काम हमें करना होगा और बताना होगा कि क्या आ सकता है, ठीक है। तो देखिए स्क्वायर के ऊपर में बात कर रहे हैं तो देखिए जीरो का पावर में कुछ भी रहेगा, ये एन का मतलब है कि जीरो के पावर में कुछ भी तो जीरो ही होगा, ठीक है, बात को समझिए। एक के पावर में कुछ भी रखे, हम यहाँ पर खेला बता रहे हैं कि कुछ ऐसे नंबर है जिनके बारे में कुछ चर्चा हो जाए, ये ये और आपका अभी तक पांच और छह इनके बारे में अभी हम आपको पता कर रहे हैं, ठीक है, बता रहे हैं। और उसके बाद एक हो गया, उसके बाद मेरा भाई पांच, पांच एक ऐसा नंबर है, पांच के पावर में कुछ भी रखे पांच ही होगा, एक के पावर में कुछ भी रखे एक ही होगा, और छह के पावर में कुछ भी रख दे मेरा भाई छह ही आने वाला है, बात पक्का है, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। ऊपर से सेट करके भेजा गया है कि देखो बबुआ एक बात समझो, जीरो के पावर में कुछ भी रखे जीरो, जैसे मान लीजिए एक के पावर में कुछ भी रखें, एक के पावर में तीन दो चार रखेंगे, ठीक है, तो इसका भी कोई दिक्कत नहीं, इसका Unite Digit से ही स्क्वायर करना है, एक गुना चार बार तो एक गुना एक गुना एक, तो एक एक के एक, एक एक एक, तो एक के पावर में एक, कोई दिक्कत। उसी प्रकार से अगर पांच के पावर में कुछ भी रखेंगे, पांच के पावर में मान लेते हैं तीन दो चार छह रख दिए, कुछ भी रखें पांच के पावर में फर्क नहीं पड़ता, पांच के पावर में इतना बड़ा है इसके जाने की जरूरत नहीं, सबसे पहले यहीं पर आप खत्म कर देंगे। पांच के पावर में कुछ भी रहे उसका आंसर पांच ही होगा। जैसे मान लीजिए एक छोटा सा समझते हैं, पांच के पावर में स्क्वायर रख दिए तो पांच का पावर पच्चीस आ गया, ये पांच के पावर में अगर क्यू रखते हैं, पांच के पावर में तीन, तो पांच पचे पच्चीस, यानी कि पांच गुना पांच गुना पांच, तो पांच पचे पच्चीस हो गया, पच्चीस पच्चीस गुना पांच बराबर एक सौ पच्चीस, टोटल एक सौ पच्चीस, इसको इग्नोर मारिए यहाँ से, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का इकाई अंक पांच हो गया। तो ये बात चलता है कि मेरा भाई पांच के पावर में कुछ भी रहे पांच ही आएगा, ठीक है। अब आपके दिमाग में इस प्रकार की चीजें भी आ रहे होंगे, इस, इस प्रकार की चीजें भी आ रहे होंगे। मेरा भाई देखिए, अगर कहीं पे लिख दिया कि तीन सौ पंद्रह, यहाँ पर लिख दिया छह सौ अठहत्तर, तो Unite Digit में क्या करना है कि सिर्फ इसका इकाई अंक देखना है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है कि उसके बाद वाले क्या संख्या है। और यहां पर भी जब बात करेंगे तो यहां से कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। इसके पावर में कुछ भी रहे, पांच के पावर में कुछ भी रहे पांच ही होगा, सीधे पांच लगाना है, ठीक है भाई। तो ये चीज हम आपको समझाने की कोशिश करें कि कितना भी बड़ा नंबर क्यों ना दे, एक तीन सात पांच छह सात, फिर से पांच रिपीट करा, इसके पावर में कुछ भी रखे एक्स वाई जेड, तो इसका आंसर क्या होगा, पांच ही आने वाला है, ठीक है, बदलेगा नहीं। उम्मीद करें कि यहां तक आप बातें समझ में आ रहे हैं आपको, ठीक है। अब आपको आगे और एक चीज बताएंगे, ठीक है। अभी यहां तक आप बात समझ गए कि नहीं समझ गए। जैसे मान लेते हैं कि पांच हो गया, छह के पावर में, छह के पावर में स्क्वायर करेंगे तो छह का स्क्वायर छत्तीस होता है कि नहीं, अंतिम में छह बन रहा। छह का पावर में क्यू करेंगे तो छह चौक छत्तीस और छत्तीस गुना छह, छह चौक छत्तीस के छह हाथ में रहा तीन, छह तीन अट्ठारह, तीन इक्कीस, दो सौ सोलह, तो अंतिम में छह ही बन रहा। तो उसी प्रकार से अगर पीछे कभी ऐसा लिख देंगे तीन छह, मतलब ऐसे चार सात ऐसे लिख देगा, ठीक है, और पावर में लिख दिया चार तीन दो पांच छह लिख दिया, कुछ भी इसका जो मन करे, मान लेते सात भी लिख दिया, तो ये जो नंबर है पीछे वाले, ये ये तीन, ये सात सौ तैंतालीस, इससे कोई मतलब नहीं है हमें, हमें सिर्फ छह को पकड़ेंगे और ऊपर में देखेंगे छह का पावर में कुछ भी छह ही होता है।
और इसका इंटरेस्टिंग और एक चीज बताएंगे, अगर आपको इस सब झोल झाल कुछ याद नहीं कर पाते हैं तो भी मैं आपको एक चीज बताऊंगा, ठीक है, अभी चिंता मत कीजिए। अब ये छह छह वाला चीजें तो समझ गए, छह पांच कि जीरो के पावर में जिंदगी में कुछ भी रहे तो जीरो ही होगा, एक के पावर में कुछ भी रहे एक ही होगा, पांच के पावर में कुछ भी रहे पांच ही होगा, छह के पावर में कुछ भी रहे छह ही होगा, ठीक है, ये चीजें समझ गए। अब इसी का एक चार और नौ का खेल है, उसको समझा देते हैं आपको, ठीक है मेरा भाई। चार और नौ, माफ कीजिए, हाँ चार और नौ का कुछ सिस्टम बनता है, उसको देख लीजिए ताकि आपको काम आएगा कभी कभी। चार और नौ, ये जो नंबर है चार और नौ, इसका काम है, देखिए ये काम करता है सम और विषम संख्या में। किस प्रकार से, अगर मान लेते कि इसको इस प्रकार से हम घर बनाते हैं, ये हमने लिखा चार को, ये हमने लिखा नौ को, ठीक है। अब समझिए ये है सम संख्या और ये है विषम। अगर चार की पावर में, चार के पावर में अगर सम संख्या रहेगा ना, चार की पावर में अगर सम संख्या रहेगा तो उसका इकाई अंक क्या होगा, हमेशा छह होगा, ठीक है। और चार के पावर में अगर विषम संख्या रहेगा तो उसका इकाई अंक एक होगा। अब कैसे होगा मैं वो भी आपको बता रहा हूं। नौ के पावर में अगर सम संख्या रहेगा तो इसका पावर में एक होगा हमेशा, मतलब इकाई अंक एक होगा। और नौ के पावर में अगर विषम संख्या रह जाए तो इसका इकाई अंक नौ होगा। इस बात को कहीं पे नोट कर लीजिए और इसको याद रखने की कोशिश करेंगे। इस पूरा का पूरा पीपीटी आपको दे देंगे Telegram में, कोई बड़ी बात नहीं है। K U M A R at the rate K U M A R S S C, और इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, हड़बड़ाने की जरूरत नहीं, ठीक है। देखिए तो अब ऐसा हमने क्यों बोला मेरे भाई, देखिए अगर मैं चार के पावर में, चार के पावर में तीन रखता हूं तो तीन मेरा कौन सा संख्या है, तीन मेरा विषम संख्या है कि नहीं, तीन मेरा विषम संख्या दो से तो कटेगा नहीं, इसलिए मैंने आपको सम और विषम पढ़ाए थे ताकि यहां पर काम आए, ठीक है। तो चार के पावर में तीन विषम संख्या है, चार के पावर में तीन जब विषम संख्या है, मान लेते ये नहीं पता, तो चार के पावर में अगर एक ही ना विषम संख्या होता है मेरे भाई, एक तो विषम संख्या है, एक तीन पांच सात, क्योंकि एक तो दो से कटेगा नहीं तो विषम संख्या, तो चार के पावर में एक, यानी कि चार के पावर में जब विषम संख्या रहेगा तो चार गुना एक करते हैं तो क्या आता है, चार ही आता है। और चार के पावर में अगर सम संख्या दो रखेंगे तो चार का स्क्वायर यानी कि सोलह, अंतिम में क्या आएगा, छह आएगा। अब कल के दिन चार के पावर में आपको अंठावन रखे पावर में, तो ये क्या है भाई, चार के पावर में अंठावन रख दे तो इसका ये वाला नंबर देखने की जरूरत नहीं है आपको। अंतिम में देखिए क्या है, सम संख्या है कि विषम संख्या है, तो बोलेंगे सम संख्या है। तो सम संख्या ऐसा मत कीजिए कि सम संख्या फिर आपको दिमाग में आ रहा है कि सम संख्या मान लेते भूल गए कि चार के पावर में सम होता है तो क्या होता है, मान लीजिए दिमाग नहीं आ रहा, तो फट से पांच चार का स्क्वायर करके देख लीजिए, क्योंकि स्क्वायर सबसे छोटा नंबर सम संख्या है, तो चार चार सोलह, तो सोलह के अंत में छह आएगा, अर्थात इसका आंसर छह ही बनेगा, ठीक है। ये बात कितने आदमी को समझ में आ रहा है। उसी प्रकार से चार के पावर में अगर विषम संख्या डाल दिया जाए, चार के पावर में अगर मान लेते कुछ भी सात डाल दिया, तो विषम संख्या आपको पता है नहीं पता, तो चार के पावर में जैसे एक रहता तो एक रहता तो क्या आता है आंसर, चार ही आता है, तो चार के पावर में विषम रहेगा तो चार आएगा, चार के पावर में चार के पावर में विषम रहेगा तो चार एकम चार आएगा। यहाँ पर मेरे से थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, मिस्टेक, क्योंकि चार के पावर में विषम संख्या जब रहता है तो आंसर चार आता है, चार और छह, ठीक है भाई, समझ गए। जैसे नौ के पावर में सम संख्या आएगा तो नौ का स्क्वायर, क्योंकि सम नौ नाम इक्यासी, इक्यासी का अंतिम अंक क्या है, एक है, तो नौ का एक हो गया। नौ के पावर में अगर विषम संख्या आएगा तो नौ के पावर में एक, नौ एक के नौ, तो इकाई अंक नौ आ गया, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग वो कुछ भी संख्या रखे, मान लेते हैं नौ के पावर में रख दिया सात सौ तिहत्तर, सात सौ तिहत्तर, सात सौ तिहत्तर, तो आप झट से बता पाएंगे कि इसका इकाई अंक क्या होगा? होगा भाई, इसका अंतिम में क्या देखेंगे, तीन है, तीन क्या है, कौन सा संख्या है, विषम संख्या है, तो तीन के पावर में विषम, यानी कि तीन के नौ के पावर में एक, नौ के पावर में एक, यानी कि नौ एक विषम संख्या है, तो आंसर क्या आएगा, नौ एकम नौ, तो इसका आंसर नौ आ जाएगा, आंसर राइट हो जाएगा। ठीक है हमारे भाई, इतना बातें आप समझ गए कि नहीं समझ गए। अब एक इन सभी का एक निचोड़ बताने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आप इस चीज को नहीं समझ पा रहे हैं, आप दो बार पढ़ेंगे ना आपको याद हो जाएगा चीजें, ठीक है, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है यार, ठीक है, समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अब इन सब का एक तोड़ देते हैं जिसे हम ब्रह्मास्त्र कह देते हैं कि मान लेते हैं भैया यार हमें कुछ नहीं पता इस सब के बारे में, क्या विषम क्या सम, एक ऐसी चीज बताओ जिस जो कहीं भी लगाएं, घर में बाहर में कहीं भी लगाएं काम हो जाए, तो वो चीज बताने की कोशिश कर रहे हैं, समझने की कोशिश कीजिए। ये मैंने हमने कॉपी कर लिया है तो आपको अगली स्लाइड में दे देंगे, इसीलिए ताकि आपको घर में पढ़ने में कोई तकलीफ ना हो, ठीक है मेरे भाई। आप देखिए यार, एक बात को समझिए, क्या मैं बात, एक साइकिल सिटी, साइकिलिसिटी नाम सुने हैं? साइकिलिसिटी मतलब क्या होता है? साइकिलिसिटी ऐसा समझ लीजिए आप कि अगर आप देखेंगे ना तो हर संख्या चार नंबर के बाद, चार पावर के बाद रिपीट करता है हर संख्या, ठीक है। देखिए अगर मैं करूं दो का पावर में एक तो क्या आता है, दो आता है। अगर दो के पावर में दो करेंगे तो क्या होगा, चार आएगा। दो के पावर में क्यूब करेंगे तो आठ आएगा। दो के पावर में चार करेंगे तो सोलह आ जाएगा। दो के पावर में अगर हम यहां करते हैं, दो के पावर में अगर पांच करते हैं तो सोलह दूने बत्तीस, दो के पावर में छह करते हैं तो चौसठ आ जाएगा। दो के पावर में अगर सात करते हैं तो चौसठ का डबल कर दीजिए तो वन एक सौ अट्ठाईस, दो का आठ करेंगे तो दो सौ छप्पन, फिर आप यहां से रिपीट करा सकते हैं। दो का पावर में नौ कर दें तो कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन, चार सौ, पांच सौ, पांच सौ बारह हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। दो का पावर में दस, पांच सौ बारह का एक हजार चौबीस। अब आगे और कर सकते हैं यार, दो का पावर में ग्यारह अगर कर दूं तो एक हजार, एक हजार, दो हजार अड़तालीस, दो हजार अड़तालीस, और, और दो के पावर में अगर बारह करेंगे तो चार हजार छियानवे, चार हजार छियानवे, अड़तालीस दूनी छियानवे होता, बिल्कुल। अब देखिए आपको एक चीज यहां पर समझ में आ रहा होगा कि मैं बताने की कोशिश क्या कर रहा हूं, मैं बताने की ये चीज कोशिश कर रहा हूं कि हर संख्या चार पावर के बाद रिपीट करेगा। यहां पर पावर एक दो तीन चार गया है, इकाई अंक देखिए दो चार पांच, या पांच कैसे भाई, ये तो आठ है, पांच छह आठ छह। यहां पर भी जब पावर चार, चार पावर तक गए, उसके पांचवा पावर में फिर दो रिपीट करा, फिर चौथा पावर में, छठा पावर में फिर चार रिपीट कर दिया, फिर आठ देखिए, फिर सोलह, छह, ठीक है। फिर देखिए दो यहां पर भी रिपीट करा है, चार यहां पर भी रिपीट करा है, आठ यहां पर भी रिपीट करा है, छह यहां पर भी रिपीट करा है। तो इसका क्या कोई तोड़ है? बोलेंगे बिल्कुल तोड़ है।
अब तोड़ के ऊपर में ही बात करेंगे। अब दुनिया में चाहे आपको कोई भी संख्या दे दिया जाए, कोई भी संख्या दे दिया जाए, दो के पावर में 317 दे दिया, दो के पावर में 317 दे दिया। अब आपको एक ही चीज करना है कि हर चार पावर के बाद तो पावर चेंज मतलब सेम रिपीट करता है, तो ये जो नंबर है ना, ये नंबर इस अंतिम का दो नंबर को, अंतिम का दो नंबर, ये दो है, इसका इकाई अंक दो पकड़ लिए, चार पांच आगे कुछ भी रहे फर्क नहीं पड़ना चाहिए, यह दो रखेंगे, इसका दो डिजिट को चार से आपको डिवाइड करना है, चार से इसको डिवाइड करें सोलह, चार चार सोलह आ जाएगा, चार चार सोलह, अब बचेगा एक, एक जो रिमाइंडर बच रहा है, जो रिमाइंडर बचेगा ना भाग देने के बाद, वो दो इकाई अंक दो है, रिमाइंडर को ऊपर चढ़ा दीजिए, बस यही पावर आएगा तो इसका इकाई अंक दो हो जाएगा। बस यही चीज मैं कहने का कोशिश कर रहा हूं। आगे मैं चलता हूं अगला स्लाइड पर ताकि आपको दिक्कत, दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगला स्लाइड इसी पर बात करते हैं, ठीक है। देखिए मेरे भाई, अगर मैं कहूं, अगर मैं आपको इस तरीके से कहने की कोशिश करता हूं, अगर मैंने कहीं लिख दिया कि 315, 315 के पावर में क्या है, 4 7 3, आपकी मान लेते हैं यार 38 है ये है, तो अब इसका इकाई अंक क्या होगा? अगर आप देखने जाएंगे इकाई अंक क्या होगा, तो पिछले का दो नंबर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अब यहां पर पांच है, इसका अंतिम का दो नंबर देखना है यार, दो, इसको चार से डिवाइड करना है, मन में कर सकते तो कर दीजिए या बगल में भी कर लीजिए, अभी नया बच्चा है तो। चार नाम छत्तीस करेंगे तो अंतिम में दो आएगा, शेषफल दो। दो को क्या करना है, पांच के पावर में रख दीजिए, तो पांच का पावर कितना, दो होगा, पच्चीस, पच्चीस का इकाई अंक पांच हो गया, तो ये पांच आपका करेक्ट उत्तर हो गया। और ये दुनिया का कोई भी संख्या में आप लगा सकते हैं, ऐसा नहीं कि ये कल के दिन, कल के दिन अगर आप कहेंगे कि भैया अगर मैंने ये ले लिया, मान लेते कि सात ले लिया और पावर में बीस है, तो अब इसका इकाई अंक क्या होगा? अब जैसे ही इसको चार से आप भगा करेंगे, चार से आपको बीस को भगा करेंगे तो चार पंचे बीस तो पूरा पूरा कट गया, तो अब तो बोलेंगे खेल खत्म हो गया, बट खेल खत्म नहीं हुआ, जो संख्या चार से पूरा पूरा कट जाएगा ना, उसके पावर में चार रख दीजिए, बस काम तमाम हो जाएगा। उसके पावर में चार रख दीजिए, तो अब चार रखेंगे तो सात गुना सात गुना सात गुना सात इस प्रकार से, तो सात सात उनचास का नौ हो जाएगा और सात सात उनचास का ये भी नौ देगा, तो इसका इकाई अंक, इसका इकाई अंक नौ नाम इक्यासी हो जाएगा, तो एक Unite Digit आ जाएगा, ठीक है। हम आगे और भी बात करेंगे, उम्मीद करें कि ये चीजें समझ में आ गई कि नहीं समझ गया। जो आपको देखिए, एक तो आपको ये भी बताया कि मेरा भाई देखिए पांच के पावर में दुनिया का कोई भी, अंतिम में पांच है, पांच के पावर में कुछ और रखे आंसर पांच ही आएगा, आंसर पांच ही आएगा। तो मैंने आपको ये भी बता रखा था पहले, लेकिन फिर भी हमने, मैंने बताया कि अगर आपको ये झोलझाल समझ में नहीं आ रहा तो आप चार से डिवाइड कीजिए, अंतिम, अंतिम दो डिजिट को डिवाइड करना, ठीक है। अब क्या आप चाह रहे हैं कि कुछ प्रैक्टिस कर दिया जाए सवाल पर? आज मैंने जो सवाल लाए ना वो कंप्यूटर टाइपिंग नहीं है, मैंने हाथ से लिखकर लाया सवाल। तो पहली सवाल ये नॉर्मल सी सवाल है यार, इसका आंसर क्या होगा बताइए तो, कमेंट बॉक्स में बताइए तो। देखिए Unite Digit क्या है, जीरो है भाई, जीरो को जीरो से गुना करेंगे जीरो, अब चाहे कुछ भी आ जाए जीरो ही आंसर आएगा, ठीक है। जीरो को जीरो से गुना करते हैं तो जीरो या तो जीरो को किसी भी संख्या से गुना करें क्या फर्क पड़ता है, जीरो ही आएगा, तो इसका Unite Digit जीरो, ये पता नहीं कैसे सवाल आ गया। अब देखिए, अब ये संख्या जो है अब अंतिम में क्या है, जीरो। आपको एक टर्म पढ़ा रखे थे कि जीरो के पावर में कुछ भी रहे तो जीरो होता है, जीरो के पावर में कुछ भी रहे तो जीरो ही होगा। बट अगर आपको ये चीज पता नहीं है तो समझते हैं, काम करते हैं कि अंतिम में चार, हर चार संख्या, हर चार के बाद पावर रिपीट करेगा तो चार से इसका अंतिम दो डिजिट को डिवाइड कीजिए, तो चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, पूरा पूरा कट गया, पूरा पूरा कट गया। जो पूरा पूरा कट जाता है मेरा भाई, तो जो जिसका हम इकाई अंक यहाँ पर लिखा गया ना, जीरो के पावर में पूरा पूरा कट जाता है, तो उसका पावर में क्या करते हैं, चार बैठाते हैं। जो पूरा पूरा कट जाएगा उसको चार बैठाएंगे, और जो पूरा पूरा नहीं कटेगा उसका जो शेषफल बचेगा रिमाइंडर, उसको ऊपर में पावर में बैठाना, ठीक है, फिर सॉल्व करना है। तो जीरो के पावर में फोर यानी कि जीरो गुना जीरो गुना जीरो गुना जीरो, अर्थात सबको जीरो से जीरो गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा, ठीक है। ये बहुत बेसिक सा सवाल। अगला सवाल आपके सामने, फिर ये कैसे डाला है यार, फिर जीरो के पावर में इतना रखेंगे तो जीरो ही होगा, माफ करना यार, ठीक है। ये सवाल देखिए, पच्चीस के पावर में एक सौ पैंतालीस, आपको रूल तो पता है, रूल पता है कि पांच के पावर में कुछ भी रहे तो पांच ही होगा आंसर, Unite Digit पांच ही आएगा। लेकिन रूल्स के अकॉर्डिंग थोड़ा हटके भी बात करते हैं मेरा भाई, कि जिस बच्चे को रूल याद नहीं है वो क्या करेगा, वो क्या करेगा कि पांच को पकड़ेगा और इसका अंतिम जो पावर है इसका दो डिजिट को चार से डिवाइड करेगा। तो चार से जब आप पैंतालीस को डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, चार एकम चार, ये खत्म हो गया। पांच को डिवाइड करेंगे तो चार एकम चार, अंतिम में क्या बन रहा है, एक बन रहा है, शेषफल एक बन रहा है। ग्यारह चौके चौवालीस, एक बचेगा शेषफल, तो पांच के पावर में एक चढ़ा दिया, पांच का पावर का एक का मतलब पांच होता है, इसका करेक्ट उत्तर पांच हो जाएगा। यहां पर मेरा दोनों बात मतलब सच्चाई में सिद्ध हो गया कि मेरा भाई मतलब सिद्ध हो गया कि पांच के पावर में कुछ हो रखे यार पांच ही होगा। मैंने दोनों तरीके से आपको निकाल के बताया, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, जीवन में आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, आगे बढ़ते हैं। देखिए पच्चीस के पावर में सत्ताईस, पांच के पावर में एक, तो आप ये क्या लिखा है फर्क नहीं पड़ना चाहिए, पांच के पावर में कुछ भी रहे पांच ही होगा। दूसरा हमारा और एक कंसेप्ट है, इसे चार से डिवाइड कर लीजिए, चार सत्ते अट्ठाईस ज्यादा होगा, चार छोक चौबीस और चार सत्ते अट्ठाईस यानी कि चार छोक चौबीस तो तीन बचेगा ना। अगर चार से आप सत्ताईस को डिवाइड करेंगे, चार से सत्ताईस को, तो चार छोक चौबीस क्या बचना बच रहा, तीन बच रहा, तो रिमाइंडर तीन, तो पावर में तीन रखेंगे। तो पांच को अगर तीन बार गुना करें, पांच को तीन बार गुना करेंगे तो पांच पचे पच्चीस आ जाएगा। फिर इसका पांच को लेकर यहां से पांच से गुना कर देंगे तो फिर पच्चीस आ जाएगा, अंतिम हम पच्चीस हो गया। अब बताइए यहां तक किसी मतलब आपको दिक्कत हो रही है तो बताएंगे, ठीक है। उम्मीद करें यहां तक बातें आप समझ रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं ऐसा, ठीक है। Unite Digit बहुत बड़ा खेल नहीं है। अब आपके सामने ये सभी सवाल हैं जिसको आपको करना है मेरा भाई, ठीक है। अब देखिए चार के पावर में एक सौ बहत्तर, चार के पावर में एक सौ बहत्तर, अंतिम में दो है, ये एक सम संख्या है। और अगर आपको एक पता है, रुक जा भाई, रुक जा, रुक जा, रुक जा यार, ऐसा मत क्या करो, डिस्टर्ब क्लास में नहीं। चार के पावर में दो है यानी कि सम संख्या है। और आपको अगर रूल पता है कि चार के पावर में अगर सम संख्या रहेगा, चार के स्क्वायर यानी कि सोलह, दो तो सम संख्या है ना, फिर भी दो ही है यार, क्या करें यार, मान मान लो छह डाल देते हैं, ठीक है, छह अगर रख देते हैं तो छह रखेंगे तो छह मेरा सम संख्या है, तो चार का सम संख्या का पता कैसे करेंगे, चार के चार के पावर में दो रखिए आप सबसे पहले, चार के पावर में जैसे ही दो रखेंगे तो चार का स्कोर सोलह, अंतिम में क्या बन रहा है, छह बन रहा है। कसम से आंख को बंद कीजिए, रख दीजिए। और अगर आपको ये चीजें समझ में नहीं आ रहा तो आप क्या करेंगे, अंतिम का दो डिजिट को चार से डिवाइड करेंगे, चार से बहत्तर को डिवाइड कीजिए, चार से बहत्तर को डिवाइड करेंगे, चार के चार, यहाँ पर बचेगा तीन, फिर ज़ीरो, तो चार अट्ठे क्या हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस, पूरा पूरा कट गया यार, तो चार के पावर में फिर चार ही निपटाना पड़ेगा, क्योंकि जो पूरा पूरा कट जाता है बत्तीस अठारह चौके बहत्तर, जो पूरा पूरा कट जाता है तब हम क्या करते हैं कि इसी चार को चार बार गुना करना पड़ता है, चार गुने चार गुने चार कर दिए, चार चार हो गया सोलह और चार चार यहाँ पर सोलह, इसका इसका लेके यहाँ पर मिला दिए तो अंतिम अंक छह आ रहा, छह चौक छत्तीस का छह, कोई दिक्कत यहाँ तक बताइए। ये पहला सवाल एक्सप्लेन सही था आपका, इसी को हम रिपीट करते हैं और फिर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इसी का रिपीट करते हैं। देखिए अब दूसरे सवाल के ऊपर बढ़ जाते हैं भाई। आप देखिए इस सवाल के ऊपर में बढ़ते हैं, इसका छह हो गया। अब जैसे चार के पावर में ग्यारह सौ पैंसठ है तो चार के पावर में अंतिम अंक तो ऐसे भी विषम है, तो विषम है तो इसका आंसर डायरेक्ट भी चार का पावर में एक यानी कि चार होना चाहिए, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि चार के पावर में जब विषम संख्या रहता है तो मैंने आपको बताया कि उसका इकाई अंक चार होता है, पिछले बता रखा है। फिर एक बार बताते हैं कि चार के पावर में अगर विषम संख्या रहेगा, जैसे चार के पावर में एक मेरा विषम संख्या है तो चार के पावर में विषम रहेगा तो आंसर चार ही आएगा इकाई अंक, ठीक है। और आप अगला क्या बात बोलेंगे, अगला आप इसको चार से ही डिवाइड करके भी बना सकते हैं। चार को अगर मैं पैंसठ से डिवाइड करूं, चार से पैंसठ सौ, तो चार के चार बचेगा क्या, दो, फिर पच्चीस, फिर चार चौक चौबीस, चौबीस बचेगा तो रिमाइंडर एक बच रहा है एक, यानी कि अंतिम अंक क्या है चार, चार के पार में एक रख दीजिए, चार के पार में एक रखेंगे तो चार ही आपका करेक्ट उत्तर देगा। यानी कि ये सभी चीजें की बात कर रहा है, इकाई अंक की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से सीख सकते हैं। अगला देखिए चार के पार में इतना बड़ा महाभारत रामायण दे दिया है, लेकिन इसमें डरने वाली बात नहीं है। चार के पार में क्या है, अंतिम में एक है तो इसका आंसर चार ही होगा, ठीक है। उम्मीद करें कि चार की यहाँ पर चीजें खत्म हो रही है। अब ऐसा नहीं कि चार पर ही सवाल नहीं लाए हैं और नौ पर भी सवाल हम नहीं लाए, हम इस दो रूल को आपको याद कराने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई देखिए नौ के पावर में क्या है, विषम संख्या है, नौ के पावर में विषम संख्या और नौ के पावर में जब ये नौ एक विषम संख्या है तो पावर में जब विषम संख्या रहता है तो उसका आंसर नौ ही आता है। यहां तक मेरा बात आपको मानने की जरूरत नहीं है। आपको जो मैंने बताया कि हर चार के बाद पावर रिपीट करता है, इसका अंतिम का दो डिजिट को चार से डिवाइड कीजिए पहले आप, चार से जैसे आप डिवाइड करिए उनसत्तर को तो चार के चार, अंतिम में बचेगा दो, उनतीस को काटाइए, चार सत्ते अट्ठाईस, चार सत्ता अट्ठाईस यानी कि एक बच रहा, तो अब इसका अंक क्या है नौ, नौ के पार में जैसे ही एक रखेंगे तो आंसर नौ ही आएगा। मेरा बात यहाँ पर उचित है तो समर्थन कीजिए, ठीक है, समझ गए। अब इसे नौ के पार में ये छत्तीस सौ क्या है, छत्तीस सौ सम संख्या है, छत्तीस सौ सम संख्या, जैसे ही सम संख्या आएगा तो अंतिम में एक आएगा मेरा भाई, ठीक है। अगर चार से इसको काटेंगे, चार से जैसे जीरो जीरो तो कटेगा नहीं ना, तो पूरा छत्तीस सौ को अगर चार से आप कटाना चाहे तो चार नाम छत्तीस तो पूरे कट जाएगा मेरा भाई, चार नाम छत्तीस, ये दो जीरो दो जीरो सब कट जाएगा। तो जो कट गया उसके पावर में क्या है, जो कट गया तो उसके पावर में नौ के पावर में तब क्या रखना पड़ेगा, नौ के पावर में चार रखना पड़ेगा, चार रखना पड़ेगा, तो नौ गुना नौ गुना नौ गुना नौ, नौ नाम इक्यासी के एक और नौ नाम इक्यासी के एक, एक गुना एक बराबर एक, तो नौ के पार में जब सम संख्या तो एक। बात समझ में आ गया है कि नहीं आ गया? उसी को सभी सिद्धांत को दिमाग में रखते हुए ये सवाल आपके मतलब आपके लिए मैं सौंप के जा रहा हूं कि इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। नौ के पावर में चार आठ सात एक छह, आप क्लास को पूरा जरूर कीजिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। आगे कुछ अब देखिए स्क्वायर के अंदर कभी कभार इस टाइप से सवाल पूछते हैं, वो एक साधारण सा सवाल था। अब क्या करा है यहाँ पे, चार के पावर में एक रख दिया, नौ के पावर में इस प्रकार से रखा, डॉट डॉट करके नौ के पावर हंड्रेड तक जोड़ के बताओ कि क्या होगा, ठीक है। तो हम बताते हैं क्या होता है। चार के पावर में विषम संख्या, विषम संख्या यानी कि चार ही आएगा यहाँ पर, प्लस नौ के पावर में क्या है, दो है। नौ के पावर में दो का मतलब है कि नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी का एक है एक, प्लस चार के पावर में विषम यानी कि चार ही आएगा, फिर नौ के पावर में सम यानी कि एक आएगा, फिर यहाँ पर चार ही आएगा, चार के पावर में विषम, नौ के पावर में सम यानी कि एक आएगा, डॉट डॉट करके चलेगा। तो अगर आप ऐसे इस सवाल को देखेंगे तो आपको यहाँ पर दिमाग में एक चीज दिख रहा होगा कि भैया देखो यार, दो संख्या को जोड़ने के बाद आपको क्या कितना मिल रहा, पांच बढ़ रहा। दो संख्या को जोड़ने के बाद आपको कितना मिल रहा, पांच मिल रहा। दो संख्या को जोड़ने के बाद आपको कितना मिल रहा, पांच, पांच बन रहा है, ठीक है। तो सवाल सौ तक जाएगा, यानी कि दो संख्या को मिला करके पांच, और इसी का सौ संख्या का आधा कितना होता है पचास, इसको गुना कर देंगे तो पांच जीरो जीरो यानी कि इसका आंसर जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं, इसीलिए मैंने यह सवाल डाला है। अब इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ पर जोड़ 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 करके बनेगा ना, तो ये देखिए दो संख्या मिल करके पांच हमने जोड़ दिया, और ये दो दो का कोपचा कितना बनेगा, दो दो का कोपचा कितना बनेगा, टोटल हंड्रेड है तो हंड्रेड का आधा बनेगा कि नहीं बनेगा, दो को मिलके एक बना रहे हैं तो सौ को मिलके, सौ को मिलके कितना बनेगा, मतलब दो संख्या मिला करके एक बना रहे हैं तो सौ संख्या में कितने अंक बन जाएंगे टोटल पचास, तो पांच गुना पचास, तो पांच को इसका इकाई अंक से गुना करेंगे तो पांच गुना जीरो बराबर जीरो। यहाँ पर बात पक्की है और बात को आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद करें यहाँ तक आप चीजें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अब साइक्लिसिटी जो मैंने आपको पढ़ाया था वही चीज अब यहाँ आ रहा है, उसी टाइप से ये वाला सवाल है और ये वाला सवाल है, दोनों सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जो मैंने आपको बताया साइक्लिसिटी यानी कि हर चार पावर के बाद जो चीजें सेम टू सेम इकाई अंक रिपीट करता है उस पर बेस्ड ये सभी सवाल है और इनको आपको करना है। ये सवाल आप क्या कर, कर लेंगे, क्या मैं करा देता हूं यार। देखिए सवाल देख करके काफी बड़ा लग रहा है, लेकिन साइक्लिसिटी का इस्तेमाल करेंगे। पांच के पावर में, पांच के पावर में कितना है, इतना है। पांच के पावर में कुछ भी रहता है उसका इकाई अंक कितना होता है, पांच होता है, ये आप जानते हैं। दूसरा तरीका बताएंगे, पांच के पावर में कुछ भी रहेगा पांच ही होगा, छह के पावर में कुछ भी रहेगा छह ही होगा। ये बात मैं पढ़ चुका हूं आगे, ठीक है। तो पांच पांच दस छह सोलह, सोलह का इकाई अंक कितना हो गया, छह हो गया, तो इसका करेक्ट उत्तर छह हो गया। दूसरा टेक्निक को समझते हैं। दूसरा टेक्निक मेरा ये कहता है कि अंतिम का पांच है तो पांच रखिए, और जो पावर में अंतिम दो अंक को चार से डिवाइड करेंगे तो चार दुगने आठ, चार तिया बारह ज्यादा हो गया, चार दुगने आठ यानी कि पावर में तीन शेषफल बच रहा तो तीन रखिए। फिर बीच में जोड़ है तो जोड़ करेंगे, पांच है, पांच के पावर में कितना नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन को जैसे ही सात से आप डिवाइड करेंगे मतलब चार से, तो चार दुगने आठ हो जाएगा, एक बचेगा, सत्रह आ जाएगा, चार चार सोलह हो जाएगा, सोलह हो जाएगा तो बचेगा एक, यानी कि रिमाइंडर एक बच रहा, तो पांच के पावर में कितना रखेंगे, एक रखेंगे, ठीक है। फिर बीच में प्लस, फिर छह है, छह के पावर में कितना है, बयालीस है, तो बयालीस चार से कटेगा, चार दे हम चालीस, दो बचेगा शेषफल, यानी कि छह के पावर में दो हो गया, ठीक है। अब इसको गुना कीजिए, पाँच पाँच का पाँच का तीन बार, यानी कि पाँच का तीन बार जब करते हैं, पाँच का तीन बार आप जब करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस होगा, फिर इस पाँच को यहाँ से गुना करेंगे तो पच्चीस के पाँच हाथ में रहा दो, ठीक है, दो मतलब इकाई अंक पाँच, इसका भी पाँच और छह का स्कोर छत्तीस, ठीक है, तो पाँच पाँच दस, यहाँ पर दस और दस छह यानी कि छह करेक्ट उत्तर, इकाई अंक कितना हो गया, छह हो गया कि नहीं हो गया, बिल्कुल हो गया। उम्मीद करें कि यहाँ तक बातें आप समझ पा रहे होंगे मेरी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब स्क्वायर वाले सवाल है वो पीछे आ गया, सेम टू सेम सवाल, ये सवाल आपको कराए ना, अभी अभी टटका टटका कराए हैं, ये सवाल आपके लिए है मेरा भाई, ठीक है। आगे की जो भी सवाल है ये सवाल आपके लिए होमवर्क है। उम्मीद करें कि आज की यदि ये कथा आप समझ पाए होंगे जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करा है, ठीक है, तो इन सभी सवालों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छापना ही है भाई, ठीक है। आपके भरोसे हम छोड़ रहे हैं आपके, ठीक है, आपको बताना है इस सभी का आंसर, निम्नलिखित में इस सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। सभी अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक क्या है? सभी अभाज्य संख्याओं का गुणनफल का इकाई अंक, ठीक है, सभी अभाज्य, सभी अभाज्य संख्या, तो अभाज्य संख्या कौन सा संख्या होता है, एक सवाल देख लीजिए इसको। अभाज्य संख्या वैसा संख्या जो खुद से और एक से कटता हो, तो कितना हो जाएगा, एक दो तीन पांच सात नौ, इसे करके करके चलेगा ग्यारह, इन सभी का इकाई अंक क्या होगा, गुणनफलों के, तो बीच में सबका गुना है, ठीक है, गुना, सबका गुणनफल का इकाई अंक। अब एक बात बताइए, जहां पर दो और पांच का संगम होगा मेरे भाई, जहां पर दो और पांच का संगम होगा वो मिलकर के दस बना देगा, और इसका इकाई अंक जब जीरो बनेगा तो जीरो को किसी भी संख्या से गुना कर दीजिए, क्या ही फर्क पड़ता है, अंतिम में जीरो ही बनेगा, अर्थात जीरो का इकाई अंक यहाँ पर ये करेक्ट उत्तर हो गया। ये सवाल इसी लॉजिक पर बनता है कि बीच में दो और पांच आएगा, जिसको गुना करने के बाद जीरो बन जाएगा दस, और जीरो से किसी भी संख्या का गुना करो जीरो ही बनेगा, तो इसीलिए ये सवाल हमने रखा है, ठीक है। उम्मीद करें समझ गए। इसी पर बेस्ड अगला एक सवाल है कि सभी विषम अभाज्य संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। सभी विषम अभाज्य, विषम अभाज्य का मतलब है एक है एक, दो नहीं आएगा, फिर तीन आएगा, फिर पांच आएगा, फिर सात आएगा, फिर नौ आएगा, फिर ग्यारह आएगा, और गुणनफल फिर तेरह आएगा, इस प्रकार से आएगा कि नहीं आएगा। अब देखिए, अब अगर इसको गुना करेंगे, देखिए अगर इसको तीन पचे पंद्रह, पंद्रह पांच आ गया, पांच आ गया कि नहीं है। अब इसका एक नियम भी है, इसका पांच का भी एक नियम है कि पांच को किसी भी अगर विषम संख्या के साथ गुना कर दिया जाए, पांच का गुना, पांच का गुना जब भी विषम संख्या के साथ गुना करेंगे, विषम संख्या के साथ जब पांच का गुना, पांच का गुना यहां पर लिख देते हैं, पांच का गुना जब विषम संख्या के साथ गुना करते हैं तो अंतिम में पांच बनता है इकाई अंक, और पांच का गुना जब सम संख्या के साथ करते हैं, सम संख्या के साथ करते हैं तो इकाई अंक जीरो बनता है। देख लीजिए, पांच का गुना एक करेंगे तो ये विषम संख्या पांच आएगा, पांच का गुना अगर सम संख्या से करेंगे तो दस यानी कि जीरो आएगा। अब यहाँ पर खेल देखिए, तीन पचे पंद्रह किए तो अंतिम में पांच बना, और पांच का देखिए सारा कुछ सारा संख्या जो है आगे जो भी बनेगा पंद्रह सत्रह, ये सभी संख्या विषम संख्या है, एक ही सम एक सम, ठीक है, दो ही एक सम अभाज्य संख्या, बाकी सारे विषम है, ठीक है। तो इसको जैसे ही सम के साथ गुना करेंगे तो इसका अंतिम अंक क्या देगा, पांच देगा, क्योंकि पांच का गुना विषम के साथ जब हम करते हैं तो इकाई अंक पांच बनता है, तो करेक्ट उत्तर पांच होगा। ये बात आपके दिमाग में रख लेना कि पांच को अगर किसी भी सम संख्या के साथ गुना करेंगे तो इकाई अंक जीरो होगा, और किसी भी विषम संख्या के साथ गुना करेंगे तो इकाई अंक क्या होगा, पांच होगा। सिंपल सी बात है, ठीक है, क्योंकि छोटे, हमेशा छोटे एग्जाम्पल के साथ हम चीजों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ये ठीक है आपके सामने। आगे देखते हैं आगे की सवाल। आगे के सवाल ये है, इस सवाल को आप कर जाएंगे कैसे, अगर डरने वाली बात नहीं है मेरा भाई, ठीक है, आपको करने भी सिखाए हैं, फिर भी देख लीजिए। इसका इकाई अंक से मतलब है ना, सात को पांच से गुना कीजिए, सात पचे पैंतीस हो गया, इस पांच को इस आठ से गुना कर सकते हैं आप, पांच अट्ठे चालीस हो गया, अब चालीस हो गया, जीरो आ गया, तो जीरो को किसी भी संख्या से गुना कीजिए जीरो ही आएगा, कोई दिक्कत। या आप यहाँ पर भी प्रिडिक्ट कर सकते थे कि पांच अट्ठे चालीस होगा, चालीस का इकाई अंक यानी कि जीरो जीरो ही बात खत्म, जीरो से किसी भी संख्या गुना के जीरो आएगा। उम्मीद करें समझ गए होंगे यहाँ तक की बातें। ये सवाल आपके लिए भरोसे हम छोड़ रहे हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छाप देना है, ठीक है। और ये एक सवाल है, सेम टू सेम रिपीट नहीं करा, ठीक है। अब ये एक सवाल है, जबरदस्त सवाल है, ठीक है, टेक्निक से आपको बनाना है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला सवाल ये है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छाप देना है कि क्या आंसर होना चाहिए। अगला सवाल ये भी है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छापना है। इसका पावर करना है, पहले चार से इसको डिवाइड कर दीजिए, चार से जैसे ही डिवाइड करेंगे, जैसे तीन है तो चार से इसको डिवाइड करेंगे, चार से तैंतालीस को डिवाइड करेंगे मेरा भाई, तो कितना होगा, चार दो हम चालीस, तीन बच रहा था पावर में तीन रख दीजिए, माइनस आठ के पावर में क्या है, आठ के पावर में अट्ठाईस है, तो चार से कट जाएगा तो आठ के पावर में चार रख दीजिए, क्योंकि चार सत्तर अट्ठाईस कट जाएगा, जो कट जाता है उसके पावर में चार को चढ़ा देते हैं, ठीक है, जो संख्या से काट रहे हैं, तो तीन गुना तीन गुना नौ, तो तीन तिया हो जाएगा, यहाँ पर देखिए तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस यानी कि सात आ जाएगा, यहाँ पर माइनस बनेगा, आठ गुने आठ गुने आठ, आठ गुने आठ गुने आठ, आठ आठ चौंसठ के चार, और यहाँ पर भी आठ आठ चौंसठ के चार, तो चार चार सोलह, सात में से छह जाएगा तो एक बचेगा, तो एक आपका करेक्ट उत्तर यहाँ पर एक, ठीक है। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बयालीस नंबर खत्म हो गया, ठीक है। तो आज की क्लास को, ठीक है, तो यहाँ पर सारी चीजें खत्म हो जाता है। उम्मीद कर रहे हैं कि Unite Digit का क्लास ये आप समझ पाए होंगे। इसका क्लास एक पार्ट और लेके आएंगे जिसमें आपको फैक्टोरियल वगैरह का जो सवाल होते हैं वो भी पूरा का पूरा करा के जाएंगे, ठीक है मेरे भाई, कोई भी चीज छोड़ेंगे नहीं। आप विश्वास कीजिए कि अगर आप इतना करते हैं तो आपके सवाल कभी भी मिस नहीं होंगे, चाहे प्रीवियस ईयर पेपर आप उठा के देख लीजिए। तो शुक्रिया एवरीवन आप सभी को। आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। और क्लास कैसा लगा इसका फीडबैक आपको जरूर नीचे लिखना है यार। सब्सक्राइब करना नहीं करना ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन क्लास अगर आप समझ पा रहे हैं ना तो एक फीडबैक कमेंट बॉक्स में जरूर डाल दीजिए कि भैया हम सीख पा रहे हैं, क्योंकि ताकि हम समझ पाए यार कि मेरी एफर्ट आपको आप मतलब समझ रहे हैं, ठीक है। तो शुक्रिया एवरीवन, आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।